मध्या प्रदेश की सीम शिवराज सिंग चौहान ने प्रदेश में आदिवासियों पर चल रहे छूटे मूटे मामलों को वापस लेने की बात कही है सीम शिवराज मंगलवार को जोबट के चुनावी दौरे पर थे और एक सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने इस बात का एलान किया अलीराजपुर जिले के जोबट विधान सभाक शित्र के उदैगर इलाके में सीम शिवराज सिंग चौहान ने मंगलवार को चुनावी सभा को संबोधित किया इस अफसर पर उन्होंने कमलनाथ सरकार पर जमकर हमला बोला और कहा कि आदिवासी वर्ग के हितों के लिए शिवराज की सरकार शिवराज गवर्मेंट ने जो योजनाई चलाई थी उन्हें कमलनाथ की सरकार ने आते ही बंद कर दिया लेकिन अब उन्योजनाओं को दोबारा शुरू कर दिया गया है और इसके साथ ही साथ अब हम विकास की एक नहीं इबारत लिखने जा रहे हैं शिवराज ने एलान किया कि आदिवासियों के उपर प्रदेश भर में जो छोटे मोटे मुकद में चल रहे हैं और जिनके चलते उन्हें काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है उन्हें सरकार वापस लेगी इसके साथ ही उन्होंने प्रदेश में जल्द ही एक लाग सरकारी नौकरियों में भरती का एलान किया जिसमें आदिवासियों को पर्याप प्रतिनिदित्व दिया जाएगा शिवराज ने ये भी घूशना की किया दी आदिवासी महुआ की शराब पूरे प्रोटोकॉल का पालन करते हुए बनाते हैं तो उसे बेचने की अनुमती दी जाएगी और इसके लिए बाकाइदा सरकारी दुकानों पर भी बिख्री होगी शिवराज ने इसके साथ ही आपका राशन सरकारी स्कूलों में मध्यान भोजन जैसे योजनाओं का संचालन अब समूह की महिलाओं के माध्यम से करने की बाद भी मुख्यमंत्री ने कही कमलनात पर करें इस चोटे जोटे मुकदमें मैं हत्या की बात नहीं करता है लेकिन छोटे मोटे मुकदमे है वो सारे मुकदमे बाफिस ले लिये जाएंगे सरकार की तरफ से वो नहीं चनेंगे पावर्ड बाइ आर्थ्रोस्क्रीनिक अ डेडिकेट सेंटर पोर आर्थ्रोस्कोपी और स्पोर्स इंजरिम्स